हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जल डमरू मध्य या जल संधि। इन जल संधि को हम कैसे करेंगे, मैप के थ्रू करेंगे ताकि आपको अच्छे से याद हो पाए। हम एक एक जल डमरू मध्य या Strait मैप में दिखाएंगे, डिनोट करेंगे, क्योंकि हम हमेशा मैप ही लाते हैं आपको, ठीक है। तो जितना भी वर्ल्ड ज्योग्राफी हमने पढ़ाया है सब कुछ आप देख सकते हैं। लगभग 14 वीडियो है ये आपका, मैप के थ्रू ही सब कुछ पढ़ा दिया हूँ, ठीक है। जाके आप प्लेलिस्ट बना है वहाँ पर देख सकते हैं। और इस Pdf को आप डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे आप हडसन पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए वर्ल्ड में हडसन कहाँ है, तो फिगर में देख लेंगे, इसके बाद आपको विजुलाइज करने में आसानी होगी, ठीक है। ये देखिए, इस Pdf को नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाके देख लीजिए। कोई भी चैनल या कोई भी बुक में आपको ऐसे नहीं मिलेगा कि डेविस जल संधि दिया गया है, इसके बाद बगल में फिगर दिया गया, कोई भी मार्केट में बुक नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। इसीलिए कहता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसको डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। इसका कोई भी चार्ज नहीं, मेरे चैनल पर अभी तक किसी भी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया गया है, ठीक है। सब कुछ आपके लिए फ्री ही प्रोवाइड किया गया है। सिर्फ आपसे एक ही रिक्वेस्ट रहती है कि प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब देखते हैं जल डमरू मध्य। जल डमरू मध्य होता क्या है, अब देखिए इसका वर्ड मीनिंग समझिए। यहाँ पे लिखा गया है जल संधि, ठीक है, लिखा गया है जल संधि, मतलब संधि मतलब क्या होता है, संधि मतलब जोड़ होता है। कभी भी अगर पढ़ रहे हैं संधि, संधि क्या होता है, जोड़ होता है। एक देश का दूसरे देश के साथ संधि होती है, ट्रीटी होती है, ठीक है, तो जोड़ होते हैं। तो जो जल को, जो जो जल है उसके दो पार्ट को जोड़ता है, ठीक है, जल के दो बॉडी को जोड़ता है। मान लीजिए एक ये है, एक ये है। यहाँ पर देख रहे हैं जैसे आर्कटिक ओशियन है और यहाँ पर बेरिंग सी है, तो ये बेरिंग Strait जोड़ रहा है, ठीक है, या पैसिफिक ओशियन है, ठीक है, या आई इधर आर्कटिक ओशियन है, तो इसको किसको जोड़ा है, बेरिंग। जब दो जल राशियों को जोड़ा जाता है और दो स्थल खंडों को अलग किया जाता है। देखिए यहाँ पर ये और ये अलग किया जा रहा है। हमेशा जल जब जल डमरू मध्य या जल संधि आ जाए तो जल वाले पार्ट को, क्योंकि वहाँ पर जल लिखा है, जल संधि लिखा है, इसका मतलब हमेशा याद रखिएगा जब जल संधि का रहा है तो संधि मतलब जोड़ होता है। संधि विच्छेद आप पढ़े होंगे, संधि मतलब जोड़, विच्छेद मतलब अलग करना, ठीक है। तो जल जल संधि हमेशा पेपर में यही दे देगा, आपके देता भी है कि जल संधि मतलब दो दो जल बॉडी को अलग करना और दो स्थल बॉडी को एक करना, ठीक है, तो ये गलत होगा, ठीक है। जल संधि होता है जो दो जल राशियों को एक साथ करना और जो जो स्थल वाला है इसको अलग करना, ठीक है, यही आप याद रखेंगे। अगर कोई भी पूछे जल संधि क्या होती है, जल संधि मतलब जल को जोड़ देंगे, जल वाले पार्ट को स्थल वाले पार्ट को घटा देंगे, मतलब उसको जोड़ेंगे नहीं, ठीक है। तो याद रखिए दोनों नहीं जोड़ेंगे, एक ही जल वाला जुड़ेगा, इसको अलग करता है, ठीक है, ये दोनों अलग हो रहे हैं। अब देखिए जल संधि तो आप समझ गए। अब चलते हैं बेरिंग जल संधि। पहला जल संधि देखते हैं, बेरिंग जल संधि। बेरिंग जल संधि कहाँ है? यह एशिया और उत्तर अमेरिका को अलग करता है। अभी हम वो पूछ नहीं रहे हैं, सिर्फ यहाँ हम पूछ रहे हैं, मतलब भूमि वाला पार्ट पूछ रहे हैं। एशिया और उत्तर अमेरिका को अलग करता है। कैसे? यहाँ जो रूस वाला एरिया है ये एशिया में पड़ता है और जो ये अलास्का वाला पड़ता है ये उत्तर अमेरिका में पड़ता है। तो ये भी कह सकते हैं कि यूएसए और रसिया को कौन अलग करता है? Bering Strait. ये भी बन सकता है क्वेश्चन, ये भी बन सकता है ये एशिया और अमेरिका को, मतलब एशिया और उत्तर अमेरिका को कौन अलग करता है, यही क्वेश्चन बना ही था कि एशिया और उत्तर अमेरिका को कौन अलग करता है, बेरिंग Strait अलग करता है। याद रखिएगा, मैप में विजुलाइज करिए एशिया को और उत्तर अमेरिका। आप सोचेंगे उत्तर अमेरिका तो उधर है, क्योंकि आप मैप में जो देखते हैं उधर दिखता है, बीच में अफ्रीका यूरोप पड़ जाता है। लेकिन जब इस साइड देखेंगे, आप अपने दाहिने साइड देखेंगे मैप के, तो वहाँ पर पूरब साइड, तो ऊपर देखेंगे बेरिंग Strait पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पर कैसे है, यहाँ चुक्की सागर के दक्षिण में स्थित है। तो ये देखिए चुक्की सागर ये है, आपको ये भी पता चलिए, पता होना चाहिए चुक्की सागर कहाँ पर है। चुक्की सागर कहाँ पर है, ये देखिए ऊपर है चुक्की सागर, इसके दक्षिण में बेरिंग Strait है, ठीक है। तो I hope आपको याद हो गया होगा बेरिंग Strait कहाँ पर है। ये रूस और एशिया और उत्तर अमेरिका को अलग करता है, इतना याद रखिएगा। आर्कटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ता है। अब देखिए ये आर्कटिक महासागर है और ये पैसिफिक ओशियन है, तो आर्कटिक और प्रशांत महासागर को जोड़ता है, ये याद रखिएगा। तो इसमें सब याद कर लिए जितना भी बताए। चलते हैं, ये देखिए ऊपर ब्यूफोर्ट सी, कभी भी आप आ जाए कि ब्यूफोर्ट सी कहाँ है तो यही बता दीजिएगा ब्यूफोर्ट सी है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर जिब्राल्टर जलसंधि, जो अभी बता रहा हूँ सभी कुछ इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत बार पूछा जाता है। अब देखिए जिब्राल्टर में, अब आप कहेंगे जिब्राल्टर किसको किसको जोड़ता है, किसको किसको अलग करता है। मान लीजिए यहाँ पर एक मछली है, तो जोड़ेगा तभी तो मछली आके इस साइड पड़ेगी। ये मछली आके आके इधर से देखिए चलते चलते इधर आ गई मछली, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे कोई है तो इसको मछली का मतलब उसको वो मिल गया, उसका मतलब मछली का वो पानी के थ्रू ही जाती है। लेकिन अगर आपको मैं कहूँ कि ये आप स्पेन में हैं और मोरक्को में चले जाइए, तो आप अपनी ज़मीन से डायरेक्ट नहीं जा सकते, ठीक है, स्पेन से मोरक्को में, क्योंकि ये अलग है, इसीलिए नहीं जा सकते। जाने के लिए क्या आप कोई साधन करेंगे, चाहे हेलीकॉप्टर करें, चाहे जहाज़, मतलब जो शिप होता है उस पर बैठें, तभी आप मोरक्को जा पाएंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अगर कोई है, मछली ही नहीं, अगर कोई भी वो है, शिप ही है, तो वो सीधे इस साइड से इस साइड चला जाएगा, ठीक है। तो जोड़ किसको रहा है? ये जल संधि को जोड़ रहा है, जल को जोड़ रहा है, और किसको अलग कर रहा है? भूमि वाले भाग को अलग कर रहा है। तो अगर मैं पूछूं जिब्राल्टर जलसंधि किसको किसको जोड़ता है, तो ये देखिए मेडिटेरियन सी है और उत्तर अटलांटिक महासागर, या खाली अटलांटिक कर दीजिए जैसे ऑप्शन में रहे, तो अटलांटिक ओशियन को मेडिटेरियन सी से जोड़ता है जिब्राल्टर जल संधि, ठीक है। जिब्राल्टर जल संधि किसको जोड़ता है? अटलांटिक ओशियन को और मेडिटेरियन को जोड़ता है। और किसको किसको अलग अलग करता है, तो आप बता देंगे कि यूरोप को और किसको, अफ्रीका को अलग करता है। जिब्राल्टर जलसंधि ये पूछा जाता है किसको अलग करता है, तो ये स्पेन यूरोप का भाग है ना, तो यूरोप स्पेन को अलग करता है और किसको, अफ्रीका को अलग करता है। देश में पूछा जाए तो स्पेन को अलग करता है और मोरक्को को अलग करता है, ठीक है। जिब्राल्टर जलसंधि के बारे में इतना याद रखेंगे। तो अभी हमने क्या क्या जलसंधि पढ़ा? बेरिंग वाला पढ़ा जो रूस और उत्तर अमेरिका को अलग करता है, एशिया और उत्तर अमेरिका को, और यहाँ पर जिब्राल्टर पढ़ा जो यूरोप और अफ्रीका को अलग करता है। देखिए यूरोप को अफ्रीका से पृथक करने वाली जलसंधि जिब्राल्टर है। यह अटलांटिक महासागर को भूमध्य महासागर से, भूमध्य सागर से, महासागर नहीं है ये भूमध्य सागर है, उतना बड़ा नहीं छोटा है ना, तो भूमध्य सागर से जोड़ती है। देश मोरक्को तथा स्पेन को अलग करती है। जब भूमि वाला पार्ट आ जाए तो वो अलग होता है, जब पानी वाला वो जोड़ता है, ठीक है। अब देखते हैं डोवर जल संधि। जो डोवर जल डमरू मध्य ये कहाँ पर है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखते हैं ये Strait ऑफ डोवर कहाँ पर है ये ये देखिए यहाँ फ्रांस है, इंग्लिश चैनल आप हमेशा न्यूज़ में पढ़ते होंगे, करंट में पढ़ते होंगे, किसी ने इंग्लिश चैनल को पार कर दिया, तो मतलब यहाँ से चलता है यहाँ आ जाता है, तो वही इंग्लिश चैनल को पार कर देता है। बहुत लोग पार किए हैं, ठीक, इंडिया के भी कई लोग पार किए हैं इंग्लिश चैनल, ठीक है। तब यहाँ पर देखते हैं इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में है, ठीक है, कहाँ किसके किसके बीच में, इंग्लैंड और फ्रांस के बीच में डोवर जल संधि इसको अलग करता है, ठीक है, इंग्लैंड और फ्रांस को। अगर हम पूछें किसको जोड़ता है, तो ये देखिए इंग्लिश चैनल और यहाँ नॉर्थ सी है, ठीक है। आपको दिख रहा होगा इंग्लिश चैनल है और यहाँ पर नॉर्थ सी, ठीक है। तो इंग्लिश चैनल और नॉर्थ सी को जोड़ता है। तो यहाँ पर देखते हैं वही लिखा गया है जो हमने बताया, डोवर जलसंधि इंग्लिश चैनल को और नॉर्थ सी को जोड़ता है, ठीक है। ये देखिए पानी वाले भाग को हम कह रहे हैं जोड़ रहा है, हाँ। इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य स्थित है, इंग्लैंड और फ्रांस के मध्य स्थित है, ये भी आपको पता होना चाहिए। मतलब इंग्लैंड और फ्रांस को अलग करती है, ठीक है, याद रखेंगे इंग्लैंड और फ्रांस को ये अलग करती है, ठीक है। तो मतलब जो भूमि वाला एरिया है उसको अलग नहीं कर रही है। अब देखिए डोवर Strait के मध्य इंग्लैंड व फ्रांस को जोड़ने वाली तीन जलीय रेल सुरंगें बनाई गई हैं। कितनी जल, जलीय रेल सुरंगें बनाई गई हैं? तीन जलीय रेल सुरंगें बनवाई बनाई गई हैं। जैसे हमारे यहाँ हुगली में बनाई गई है ना, नहीं वैसे यहाँ भी है, तो ठीक है। तो डोवर Strait के मध्य इंग्लैंड व फ्रांस को जोड़ने वाली तीन जलीय रेल सुरंगें बनाई गई हैं। अब देखिए ये सुरंगें इंग्लैंड के केंट में फाल्क स्टोन एवं फ्रांस के पास डे कैलेस, पास डे कैलेस के कोलबेलस, ठीक है, कोलबेलस को जोड़ती है। याद रखेंगे, ये याद रखिएगा, इंग्लैंड के केंट में फाल्क स्टोन और फ्रांस के किसमें, फ्रांस के पास डे कैलेस को जोड़ती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। तो डोवर जलसंधि इंग्लिश चैनल और नॉर्थ चैनल को जोड़ती है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अलग किसको, फ्रांस इंग्लैंड को, ठीक है। वो किसके थ्रू, ये लाइन मतलब रेल लाइन के थ्रू जोड़ी गई है, ठीक है, रेल सुरंग के। अब देखते हैं पाक जलसंधि, आपको दिख रहा होगा ये पाक Strait, यहाँ पर देखा हल्का दिख रहा होगा, ये पाक Strait लिखा गया है। ये किसको किसको जोड़ता है, तो ये याद रखेंगे। पाकिस्तान जलसंधि भारत और तमिलनाडु राज्य, तमिलनाडु राज्य और सिक्किम, वो सॉरी सिक्किम करें, श्रीलंका, श्रीलंका के मध्य स्थित है, ठीक है। तो तमिलनाडु और श्रीलंका के पास ये स्थित है, मध्य स्थित है। यह बंगाल की खाड़ी जो पाक, पाक एरिया है, पाक खाड़ी का मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। तो पाक खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। अब यहाँ पर देखते हैं, अब यह देखिए गल्फ ऑफ मन्नार है और पाक बे है, तो इसको यही जोड़ रही है, कौन सी, ये पाक Strait, ठीक है। तो गल्फ ऑफ मन्नार को पाक बे से जोड़ती है, ठीक है। तो यही यहाँ पे कह रहा है कि पाक खाड़ी को जो बंग, बे बंगाल में है, तो पाक खाड़ी को मन्नार की खाड़ी से जोड़ती है। इस जल संधि की चौड़ाई छः से एक सौ सैंतीस किलोमीटर है। इसका नामकरण जो मद्रास के गवर्नर रहे हैं रॉबर्ट पाक, जो आप सोचते होंगे कि पाक पाकिस्तान वाला नहीं है, यहाँ के गवर्नर थे मद्रास प्रेसिडेंसी के, जो सत्रह सौ तिरसठ से सड़सठ के बीच में थे, इन्हीं के नाम पर पड़ा था, ठीक है। तो ये पाक जल संधि जो याद रखिएगा, किसको किसको, पाक खाड़ी और मन्नार की खाड़ी को जोड़ती है, ठीक है। चलते हैं यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हारमुज और बाब अल मंदेब Strait, ठीक है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब देखते हैं पहले हारमुज के बारे में देखते हैं। हारमुज के बारे में सबसे ज़्यादा जानते क्या सवाल पूछा गया है, अभी मैं बताता हूँ। सबसे ज़्यादा 2007 और 8 में लगातार पीसीएस मेंस में क्वेश्चन आया था, दोनों मेंस में आया था, यहीं से अभी बता रहा हूँ क्या आया था। अब देखिए यहाँ पर पर्शियन गल्फ है, ये पर्शियन गल्फ है और यहाँ पर क्या है, गल्फ ऑफ ओमान है। यहाँ पर पर्शियन गल्फ है और यहाँ पर गल्फ ऑफ, ये एरिया आपको दिख रहा होगा, ये है गल्फ ऑफ ओमान और ये है पर्शियन, ठीक है, गल्फ है। अब इसी दोनों के बीच में क्या है, हारमूज, ठीक है, यहाँ पर हारमूज जल संधि है। तो ये भी एक बार दो बार पूछ लिया गया है कि हारमूज जल संधि किसके किसके मध्य है, तो ये किसके गल्फ ऑफ ओमान और पर्शियन गल्फ में के बीच में है, तो मतलब पीओ के बीच में है, पीओ के बीच में हेड है, एच याद रखिएगा, पीओ के बीच में हेड, हेड मतलब हारमूज। तो ऐसे याद कर लीजिए, पीओ के बीच में हेड, पी माने पर्शियन, ओ माने Oman, Persian Gulf, Oman Gulf और ये एच माने हारमूज स्थित है। तो पीओ के बीच में एच है, ठीक है, पीओ मतलब पीओ नहीं होता है, कहते हैं पीओ उनका है, तो पीओ के बीच जो हेड रहता है उन्हीं तो ये रहते हैं, तो याद रखेंगे ये। अब देखते हैं यहाँ पर, ये तो हो गया ये। अब यहाँ क्वेश्चन क्या बनता है, यहाँ पर जानते हैं क्वेश्चन क्या बनता है, ये देखिए, यह जलसंधि फारस की खाड़ी, देखिए पर्शियन गल्फ वही फारस की खाड़ी है, ओमान की खाड़ी, ओमान की खाड़ी के मध्य है यूएई और ईरान, याद रखिएगा ये यूएई और ईरान को अलग कर रही है, यूएई को और ईरान को अलग कर रही है कि नहीं, ये दो वो भूमि वाले एरिया है, तो यूएई और ईरान को, और किसको, ओमान को और ईरान को, ओमान को ईरान को कर रही है, ओमान को और ईरान को अलग कर रही है। तो याद रखिएगा ओमान को और ईरान को भी अलग कर रही है, कौन सा, यही है, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब मैं बताता हूँ कि आपको 2007 और 8 में क्वेश्चन क्या पूछा गया, दोनों ही मेंस में पूछा गया था यहीं से, ठीक है। अब मैं यहाँ दिखाता हूँ, जब आप घटना चक्र पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ 2007-8 में क्या पूछा गया था। पूछा गया था कि जो पर्शियन गल्फ से कौन सी कंट्री सीमा नहीं बनाता। अब वहाँ पर ऑप्शन था बहरीन, ठीक है, तो बहरीन तो बनाता ही है, ठीक है, यहीं बहरीन है, ठीक है, बहरीन हुआ। और ऑप्शन में क्या था, कुवैत था, ठीक है, और ऑप्शन में था इराक था और ओमान था। अब बताइए कौन नहीं बनाता है, तो देखिए यहाँ पर ओमान नहीं। अब देखिए इस एरिया में अगर हम देखेंगे, ये यहाँ पर कुवैत हो गया, कतर हो गया, यहीं बहरीन भी है, ठीक है, और यूएई भी है और ईरान भी है। अगर ईरान ऑप्शन में आए क्या पर्शियन गल्फ से सीमा नहीं बनाता, तो ईरान तो बनाता ही है। कुवैत आ जाए नहीं बनाता, बनाता ही है। अगर आपसे आ जाए कुवैत हुआ, कतर हुआ, करत, कतर अगर बनाता है तो बनाता है, बहरीन भी बनाता है, यूएई देखिए बनाता है इसमें, लेकिन इसमें ओमान जा रहा है कि नहीं? ओमान कहाँ जा रहा है? ओमान तो यहीं से जो गल्फ ऑफ ये हारमोज Strait है, यहीं से तो इधर इस साइड आ गया, ठीक है, याद रखेंगे इसी से इस साइड आ गया, ये सीमा नहीं बनाता है गल्फ ऑफ पर्शियन से। तो आपसे ये पूछेगा, अब ये नहीं पूछेगा कि हारमोज जल संधि किसके किसके मध्य है। अगर सिंपल क्वेश्चन आ गया तो पूछ लेगा कि हारमोज पर्शियन गल्फ और ओमान के गल्फ के बीच में है, लेकिन अगर टफ क्वेश्चन बनाएगा तो यही बनाएगा कि जो पर्शियन गल्फ है उसके मध्य कौन सा देश नहीं है, तो वहाँ ओमान ही देगा और दूसरा देश कोई नहीं देगा, ठीक है। ओमान क्यों देगा? क्योंकि ओमान ही पास है सबसे ज़्यादा, ठीक है, तो याद रखेंगे ओमान ही देगा। या सऊदी अरब अगर ऑप्शन में दे दे तो भी बनाता है पर्शियन गल्फ से सीमा, ठीक है, तो ये तो रेड सी से भी बनाता है, यहाँ से भी, ठीक है। तो याद रखें कि ये 2007 और 8 में यही पूछा गया था, तो आपको जो ओमान है उसको हटाना था, ठीक है। अगर आप हटा दिए होंगे तो आपका क्वेश्चन बढ़िया सा, अरे तब तक आप पेपर ही नहीं देते होंगे, ठीक है। तो ठीक है, जब भी क्वेश्चन आए ऐसे टेस्ट में करिए तो ऐसे ओमान को हटा दिया करिए, ठीक है। अब देखते हैं यूएई और ओमान, ओमान और ईरान, ठीक है, याद रखिएगा। बाब अल मंदेब Strait, बाब अल मंदेब के बारे में आप देखते हैं, ये देखिए हमेशा यहाँ से और यहाँ से मत कंफ्यूज हुआ करिए, जब बाब पूछे तो बाबा याद रख लीजिए, और रेड सी किससे बड़ा है? पर्शियन गल्फ से, तो बाबा बड़े होते हैं, ऐसे याद कर लीजिए। अब देखते हैं बाब अल मंदेब ये किसके किसके मध्य है? गल्फ ऑफ एडन, ये देखिए गल्फ ऑफ अदन है, और ये क्या है? रेड सी, तो रेड सी और गल्फ ऑफ अदन के बीच में है बाब अल मंडेब Strait. याद रखेंगे बाब अल मंडेब किसके किसके बीच में है? गल्फ ऑफ अदन और रेड सी के बीच में है। ये बहुत बार पूछा गया है बाब अल मंडेब। यहाँ पर देखते हैं हिंद महासागर को लाल सागर से कौन जोड़ता है? तो बाब अल मंदेब। ये क्वेश्चन पूछा गया है कहाँ पर? बीपीएससी 2011 में क्वेश्चन आया है, बीपीएससी वाले देख लेंगे। हिंद महासागर को लाल सागर से कौन जोड़ता है? बाब अल मंदेब ही जोड़ता है। बीपीएससी वाले आपका पेपर आने वाला है, ठीक है, उत्तर प्रदेश पीसीएस वालों का भी पेपर आने वाला है, ठीक है। आप सब ध्यान रखिएगा, स्ट्रेटजी बढ़िया से बना के अपने हिसाब से, किसी दूसरे की स्ट्रेटजी मत सुनिएगा, खुद की स्ट्रेटजी बनाइएगा कि हमारा क्या तैयार नहीं है, हमको किस पर ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। और रिवीजन पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि पढ़ते सब हैं लेकिन रिवीजन ना करने से वहाँ पर ऑप्शन में सब गलत हो जाता है, ठीक है, कितना भी पढ़ के आप गए रहें, इसीलिए रिवीजन बार बार रिवीजन करिए। जैसे मेरा ही वीडियो नहीं आ पा रहा है तो पुराना जो वीडियो है उसको देख लिया करिए, आपका रिवीजन टू के स्पीड में हो उठा के देख लिया करिए, ठीक है, रिवीजन हो जाएगा। लाल सागर अदन की खाड़ी के मध्य स्थित है, याद रखेंगे लाल सागर अदन की खाड़ी के मध्य स्थित है ये।
देश यमन और जिबूती, ठीक है, किसको किसको अलग करता है ये बाब अल मंडेब, तो यमन को अलग करता है। ये देखिए छोटा सा जिबूती है, ठीक है, तो यमन और जिबूती को अलग करता है, भूमि वाला एरिया बता रहे हैं ना, तो हाँ ये। अब देखिए फारस की खाड़ी ओमान की सीमा नहीं बनाता, तो देखिए 2007-8 में यही आया था क्वेश्चन, फारस की खाड़ी ओमान की सीमा नहीं बताता बनाता, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये आरओ के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आरओ में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। सबसे पहले आप याद रखेंगे लोमबेक, ठीक है, तो लोमबेक कहाँ, जावा सागर और हिंद महासागर के बीच में स्थित है। अब देखिए लोमबेक स्टेट कहाँ है, ये देखिए मैं जूम करता हूँ, ये लिखा गया है लोमबोक स्टेट, कहाँ पर है, ये देखिए आपका ये जावा सागर है, ठीक है, ये मतलब पूरा जावा, ये बाली से लिखा गया ना, तो मतलब पूरा जावा ही होगा, ठीक है, क्योंकि जावा बड़े में है, ठीक है। तो पूरा जावा अगर देखा जाए, ठीक है, बाली अगर दिया रहे तो बाली लगाइए, नहीं लेकिन जावा ही दिया रहेगा पेपर में, ठीक है। ये ज-, जावा सी और ये कौन सा है, इंडियन ओशियन, ठीक है। तो ये लोमबेक कहाँ है, जावा सागर और हिंद महासागर में स्थित है। कहाँ पर, जावा सागर, ये देखिए जावा सागर यहाँ पर, इंडियन ओशियन यहाँ पर, लोमबेक स्टेट, ठीक है। एक बार आपके पेपर में जानते हैं क्या पूछा गया था कि सुंडा स्टेट पूछ लिया गया था, सुमात्रा, सुंडा, ठीक है, और ये पूछा था जावा, ठीक है, बाली, लोम्बेक, ये पूछ लिया गया था, वो पूरब से पश्चिम तक डिवाइड किए, मतलब उसको अरेंज करिए, ये यहाँ पूछा गया था, ठीक है। ये सुमात्रा पूछा गया था, जावा पूछा गया था, बाली पूछा गया था और लोम्बेक पूछा गया था, ठीक है, लोम्बेक, ये सब द्वीप में क्वेश्चन आ गया था, तो आपको द्वीप में अरेंज करना था। तो पहले सुमात्रा आएगा, फिर जावा, फिर बाली, फिर लोम्बेक, तो द्वीप वाला भी क्वेश्चन एक आपका रिवीजन हो गया। अब देखिए लोम्बेक बता दिए, जावा और इंडियन ओशियन। अब यहाँ पर देखते हैं कौन दूसरा है, यहाँ पर देख रहे हैं ये वाला, ठीक है, ये कौन सा है, तो ये याद रखिएगा मक्कासार, याद रखिएगा मक्कासार स्टेट, ये है मक्कासार स्टेट, ये जो आपको दिख रहा होगा, ये किसको किसको जोड़ता है, तो सेलीबीज सी, याद रखिएगा सेलीबीज सी ये ऊपर पड़ जाता है और नीचे क्या है, जावा सी, ठीक है, तो जावा और सेलीबीज को जोड़ता है। देखिए जावा सागर और हिंद, हिंद महासागर से कहाँ गया ये, ये हिंद महासागर नहीं, यहाँ गलत लिखा होगा ये, अच्छा ये यहाँ देख रहे हैं, ठीक है, हम यहाँ लोम्बेक में पढ़ रहे हैं, ठीक है, सही लिखा गया है। जावा सागर और सेलिबीज सागर को जोड़ता है, याद रखेंगे जावा सागर और सेलिबीज सागर को जोड़ता है, याद रखेंगे। यहाँ देखिए हम मक्कासार, मक्कासार स्टेट यही है, तो मक्कासार स्टेट किसको किसको जोड़ता है, ये देखिए सिलेबीज सी और ये जावा। हम कितनी बार बोलते हैं ताकि आपको हो सकता है आप मतलब कुछ कर रहे हो या कुछ भी आपको याद हो जाए, ठीक है। कई बार मैं बोलता हूँ तो आपको रिपीट, मैं रिपीट करके इसलिए बोलता हूँ कि ताकि आपको याद हो जाए कि सेलिबीज और जावा के मध्य मक्कासर है, ठीक है।
तो याद रखिएगा मक्कासर Strait, जावा सागर और सिलेबीज के बाद। अब देखिए सुंडा की बात करते हैं, यही चार को आपको याद करना है, लोम्बेक याद करना, मक्कासार याद रखना, सुंडा याद करना है और मलक्का याद करना है। यही चारों याद रख लेंगे, यहाँ से ज़्यादा नहीं पूछेगा। अब देखिए जावा, सुंडा किसके है, जावा और हिंद महासागर में। ये देखिए सुंडा Strait कहाँ पर है, ये देखिए ये है सुंडा, तो ये जावा Strait आपका पड़ रहा है, ठीक है, ये जावा Strait पड़ रहा है और ये इंडियन ओशियन पड़ रहा है। तो ठीक है, बड़े इसमें नहीं है क्या सुंडा Strait, चलिए यहाँ पर नहीं है, लेकिन ये देखिए यहाँ पर याद रखिएगा, ये यही तो है, ये इधर सुंडा Strait, ये देखिए, ठीक है। तो इंडियन ओशियन और जावा सी के बीच में, ठीक है, याद रखेंगे इंडियन ओशियन और जावा सी के बीच में पड़ता है ये। यहाँ देखिए लिखा भी गया है सुंडा Strait, यहाँ इंडियन ओशियन है और यहाँ पर जावा सी है, इसके बीच में पड़ता है। अब देखिए ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर मलक्का, मलक्का किसके किसके बीच में पड़ता है, तो मलक्का का भी दिया होगा, Strait ऑफ मलक्का। तो ये क्या है, साउथ चाइना सी यहाँ पर दिया रहता है, तो याद रखिएगा साउथ चाइना सी ये और ये अंडमान सी, ठीक है। तो साउथ चाइना सी और अंडमान सी, अंडमान और दक्षिण चीन सागर के मध्य मलक्का Strait पड़ता है, ठीक है। ऊपर एकदम जो ऊपर देख रहे हैं यहीं पर मलक्का है, यहीं से जाता है सिंगापुर, जो शिप आती है इसी मलक्का Strait से बहुत सी शिपें गुजरती है जो रूस और चाइना से व्यापार होता है, ठीक है। तो ये याद रखेंगे। अब देखते हैं हडसन Strait, हडसन Strait किसके किसके, अब देखिए हडसन Strait किसके किसके मध्य है। अब देखिए हडसन Strait क्या है, हडसन बे, और ये क्या है, लेब्राडोर सागर, ठीक है। ये देखिए अटलांटिक महासागर, या अगर छोटे में पूछ ले तो वो लेब्राडोर सागर, ये लेब्राडोर सागर है, ठीक है। या अगर लेब्राडोर ना रहे तो अटलांटिक ही बताइएगा। लेब्राडोर सागर और क्या किसके बीच में है, हडसन बे के, हडसन की खाड़ी के मध्य स्थित है कौन सा, हडसन Strait, ठीक है। तो ये सिंपल है, ये देखिए यही है Strait, ये हडसन Strait. तो हडसन Strait किसके मध्य है, अटलांटिक ओशियन और हडसन बे के मध्य है हडसन Strait, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट देखते हैं। अब देखिए डार्डनेल Strait किसके किसके बाद, डार्डनेल, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डार्डनेल सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला। तो डार्डनेल जलसंधि, ये देखिए डार्डनेल जलसंधि, ये देखिए सी ऑफ मरमरा, ठीक है। ये देखिए ये जो आपको ये दिख रहा होगा सी ऑफ मरमरा है और ये एजियन सी है। अब देखिए यही लिखा गया एजियन सागर और मरमरा सागर के मध्य स्थित है डार्डनेल Strait, ठीक है। बहुत बार पूछा गया है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर हो सकता है आपको कंफ्यूज, ये ऐसा भी क्वेश्चन पूछ ले कि आप पश्चिम से पूरब तक जो सागर है ये दिखाइए, तो वो ऑप्शन में दे दे एजियन सागर, ठीक है, मरमरा सी, ठीक है, ब्लैक सी, और वहाँ पर ऊपर एजोव पड़ जाता है, ठीक है। तो आप कैसे बताएंगे, तो आप यही बता देंगे, पहले एजियन पड़ता है, फिर सी ऑफ मरमरा पड़ता है, फिर ब्लैक, फिर एजोव, ठीक है, ऊपर थोड़ा सा जो ब्लैक सी के साथ लगा है बॉर्डर, ठीक है।
तो याद रखिएगा एजियन, सी ऑफ मरमरा, ठीक है, ब्लैक और जो। अब देखिए सी ऑफ मरमरा किस ये, ए, इसके डा, ये मतलब डार्डनल किसके किसके मध्य है, सी मरमरा और एजियन सी के मध्य है, वही अभी हम बताएं। अब देखिए बॉस Strait किसके किसके बीच में, ठीक है, तो बॉस Strait किसके बीच, दक्षिण हिंद महासागर को तस्मान महासागर से जोड़ता है। तो दक्षिण हिंद महासागर कहाँ पर है, ये देखिए इंडियन ओशियन हिंद महासागर को तस्मान सागर इधर है, तो ये इसको जोड़ रहा है, ठीक है। अलग किसको कर रहा है, तस्मानिया, ये, ये ऑस्ट्रेलिया का ही पार्ट है, इधर मेलबोर्न, ठीक है, तो यह ऑस्ट्रेलिया की मुख्य भूमि याद रख लीजिए, इसको इसको अलग करता है, ठीक है। जोड़ता किसको है, Indian Ocean, South Indian Ocean और तस्मान सागर को जोड़ता है। ये देखिए आपको मैप में दिख ही रहा होगा, ठीक है, ठीक है, इसलिए मैं मैप लाता हूँ ताकि आपको हमेशा दिखे, याद करने में आसानी हो, ठीक है। हमको खोजना पड़ता है, हमको सबसे ज़्यादा टाइम जानते हैं कि इस पीपीटी को बनाने में लगता है, geography. Geography अगर हमको और दूसरा सब्जेक्ट पीपीटी बनाना रहे तो अभी देखिए ये जब geography ख़त्म हो जाएगा तो बहुत जल्दी जल्दी आपका वीडियो आएगा, क्योंकि वहाँ पर हमको क्या करना होगा, ये नहीं खोजना पड़ेगा ज़्यादा, ठीक है, मैप। और यहाँ पर हर एक मैप खोजना पड़ता है क्योंकि सब मैप ज़्यादा साफ़ नहीं आते, धुंधले आते। अब मैं इसको कितना भी जूम कर दूंगा ये साफ़ ही रहेगा। और सब मैप मैं डाउनलोड करता हूँ, फिर उसको डिलीट करता हूँ, फिर डाउनलोड करता हूँ, फिर जो तीन चार बार मैं डाउनलोड करता हूँ, फिर देखता हूँ जो मैप साफ़ आता उसको यहाँ पर लगाता हूँ, ठीक है, ताकि आप जब पी, पी, प्रिंट निकलवाएँ तो आपको कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। मेरा सिर्फ मकसद ये पढ़ा के आपको ये मतलब कोर्स नहीं ख़त्म कर देना है, आपको दिखा मतलब देखना कि आपकी कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है पढ़ने में पीपीटी को, ठीक है। तो चलते हैं, अब हम कहाँ पहुँचे थे, सॉरी थोड़ा सा मैं आपको डिस्टर्ब किया। दक्षिण हिंद महासागर को तस्मान महासागर से जोड़ती है, ठीक है। प्लीज़ आप सब कमेंट ज़रूर किया करिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब ये तो बाद में किया करिए, कमेंट किया करिए ताकि हमको थोड़ा सा मोटिवेशन मिले कि हाँ आप सब पसंद कर रहे हैं इस क्लास को। नहीं तो हमको पसंद पता नहीं चलता ना कि आप सब पसंद कर रहे हैं कि क्लास को कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कारपेंट्रिया की खाड़ी कहाँ पर है, ऑस्ट्रेलिया में, याद रखेंगे कारपेंट्रिया की खाड़ी। ये देखिए कारपेंट्रिया की खाड़ी दिख रहा है, अभी हम यहीं लिख दिए क्योंकि आपके क्वेश्चन में था ये कारपेंट्रिया पूछा था, तो हम लिख दिए कारपेंट्रिया कहाँ है, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। ये देखिए, अब देखिए ग्रेट सैंडी डेजर्ट यहीं पर है, सैंडी बहुत बार पूछा जाता है। विक्टोरिया डेजर्ट कहाँ पर है, यहीं पर है, ठीक है, याद रखेंगे Victoria desert, sandy desert. Simpson बहुत बार पूछा जाता है, सिम्पसन पूछा जाता है, गिब्सन पूछा जाता है, लेक आयर पूछा जाता है। लेक आयर कल ही अभी हमने पढ़ाया था, कहाँ पे है, यहीं पर है। मरे डार्लिंग नदी कहाँ पर है, यहीं पर है। ये पूछा गया था आपके पीसीएस में, जितना भी हम मैं बोल दे रहा हूँ इतना सब क्वेश्चन है, ठीक है। मेरे क्वेश्चन दिमाग में छा गया पूरा, मुझे पता है कौन कौन से क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अब देखिए पर्थ, पर्थ में ये क्वेश्चन आया था कि पर्थ कहाँ पर है, तो यहाँ पर मैच होता है, तो पर्थ यहाँ पर कहाँ पे है, ये दक्षिण पश्चिम एरिया में है पर्थ, ठीक है, मतलब हिंद महासागर की तरफ है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा अपने पास है, ठीक है, तभी यहाँ मैच ज़्यादा इंडिया खेलती है, ठीक है, ऐसे याद कर लीजिए, ठीक है, ताकि आपको भूले ना। थोड़ा सा जुकाम हो गया था तो आपको प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। अब देखिए कोरिया Strait, ठीक है, जापान सागर और पूर्वी चीन सागर के मध्य स्थित है। कोरिया Strait कहाँ? तो ये देखिए कोरिया Strait है, कोरिया Strait नहीं पूछेगा उतना, ठीक है, कहाँ देखिए जापान और ये कोरिया, ठीक है, जापान को कोरिया में अलग करता है, इसी जापान और किसके किसके जापान सागर, पूर्वी चीन सागर। तो ये जो इस साइड है जो ये पूर्वी चीन सागर है और ये जापान सागर है, इसको जोड़ता है, ठीक है, कोरिया जापान को अलग कर रहा है। अब देखिए कोरिया वाला नहीं पूछेगा, पूछेगा जानते हैं क्या, सुशीमा Strait पूछेगा, ठीक है। सुशीमा Strait वही कोरिया जो काम कर रहा है, जिसको जोड़ घटा रहा है, वही सुशीमा भी कर रहा है, ठीक है। तो कोरिया वाला नहीं पूछेगा, सुशीमा इसलिए पूछेगा तो आप पता नहीं इसको ले जाके कहीं और लगा दें, ठीक है, यूरोप में लगा देंगे, इसीलिए तो इसीलिए सुशीमा पूछेगा। सुशीमा Strait कहाँ पे है, तो ये भी याद रखिएगा, पूर्वी चीन सागर को जापान सागर से जोड़ता है। तो ये जापान सागर ये वाला इधर है और पूर्वी चीन सागर यहाँ, तो जापान को पूर्वी चीन सागर से जोड़ता है, ये याद रखेंगे। पूर्वी चीन सागर जहाँ हांगोंगो नदी जाके, जिसको येलो रिवर कहते हैं, वो आके गिरती है, वही पूर्वी चीन सागर है, ठीक है। उसको किससे जोड़ रहा है, उसको जापान सागर से जोड़ रहा है। क्या है, सुसीमा Strait, ठीक है। अब देखिए सुगारू जलसंधि कहाँ पे है, ये देखिए सुगारू जलसंधि सी ऑफ जापान को पैसिफिक ओशियन से जोड़ता है, ठीक है। किसको, सी ऑफ जापान को पैसिफिक ओशियन से जोड़ता है। तो ये देखिए ये भी याद रखेंगे, मुतुसु बे, ठीक है, मुतुसु बे भी याद रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे कई बे हैं लेकिन उतना इम्पोर्टेंट नहीं, मुतुसु बे याद रख लीजिएगा। तो ये सी ऑफ जापान के पास पड़ता है, तो सी ऑफ जापान को पैसिफिक ओशियन से जोड़ता है सुगारू, सुगारू Strait, ठीक है, सुगारू जलसंधि जापान सागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है, ठीक है। एक बार दो बार मैप देख लेंगे ना ध्यान से तो आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए टंकन की खाड़ी वियतनाम और चीन के मध्य स्थित है। टंकिन की खाड़ी, टोंकिन, ठीक है, टोंकिन की खाड़ी याद रखिएगा यहीं यहाँ पे है टोंकिन नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर नहीं है, तो याद रखेंगे वियतनाम और चीन के मध्य स्थित है टोंकिन की खाड़ी। ये पेपर में आपके पूछा गया था, कब पूछा गया था याद नहीं आ रहा है, लेकिन याद रखिएगा ये टोंकिन की खाड़ी आपकी आपके पेपर में आया हुआ था, ठीक है, बहुत पुराना हो गया, शायद 2003 में आया था, ठीक है।
तीन या चार के आसपास आया था, वो भी मेंस में आया था। टोंकिन की खाड़ी कहाँ पे है, तो मेंस में आया था, तो आपके पेपर में आ सकता है। अब देखिए फोबेक्स Strait कहाँ पर है, फोबेक्स Strait. ऐसे ऐसे चीज़ें मैं बताता हूँ, कोई पूरे यूट्यूब पे आप ढूंढ डालेंगे ऐसे चीज़ें कोई नहीं बताएगा, क्योंकि वो ज़्यादा ऐसे चीज़ें बताएंगे तो उनका व्यू नहीं जाएगा। और मुझे व्यू का कोई टेंशन नहीं, मुझे सिर्फ आपका सिलेक्शन चाहिए, सिर्फ व्यू दस ही आए कोई टेंशन नहीं, सिर्फ किस बच्चे का सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। अब देखिए तस्मान सी है और साउथ पैसिफिक पैसिफिक ओशियन है। अब ठीक है, यहाँ देखिए फोरवेक्स Strait है, ठीक है, किसको किसको जोड़ रहा है, तस्मान सी को और साउथ पैसिफिक ओशियन को जोड़ रहा है, ठीक है। ये फोवेक्स फोवेक्स Strait, ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, ठीक है। साउथ तस्मान सागर और साउथ पैसिफिक को, तस्मान सागर मतलब जो आप ऑस्ट्रेलिया इधर पढ़ रहे हैं यहीं पर है, ठीक है। तस्मान सागर जो ऑस्ट्रेलिया का एरिया है इस, इसी का एरिया है, ठीक है, यहीं पर है, ठीक है। तो याद रखेंगे, कभी भी पूछ सकता है साउथ पैसिफिक फोबेक्स कहाँ पे है, तो तस्मान और पैसिफिक ओशियन को जोड़ेगा, ठीक है। अब देखिए प्रशांत महासागर और तस्मान के बीच में स्थित है फोबेक्स Strait, ठीक है। अब देखिए ततार जलसंधि, ये भी कई बार पूछा जाता है, ततार, ठीक है। ये देखिए ततार कहाँ पर, सी ऑफ अखोस्टक, ठीक है, ये देखिए अखोस्टक है, यहाँ ततार जल संधि हुआ है, ठीक है। अभी देखिए यहीं पर क्या है, इस यहीं पर जापान सागर और ओखोस्टक सागर के बीच में है। तब यहाँ पर देखते हैं सी ऑफ जापान और सी ऑफ ओखोस्टक, इसी के मध्य क्या है आपका वो है जो स्टेट मतलब तातरी है, Strait ऑफ तातरी। तो याद रखिए Strait ऑफ तातरी किसके मध्य है, सी ऑफ ओखोस्टक के मध्य, सी ऑफ जापान के मध्य, ठीक है। जापान सागर और ओखोस्टक सागर के बीच में है ततार जलसंधि, याद रखिएगा ततार जलसंधि, तरतरी या ततार कुछ भी कहिए आप, ये सिर्फ याद रखना चाहिए, ओखोस्टक और जापान के मध्य स्थित है, ठीक है। अभी इस यही एरिया में भूकंप भी आया था, ठीक है, याद रखेंगे। वो कमचटका पेनिनसुलर है, ये ऊपर ये ये आपको दिख रहा होगा कमचटका पेनिनसुलर, कमचटका पेनिनसुलर में अभी भूकंप आया था, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब उस पर हमने उस पर टेलीग्राम पे बताया भी है डिटेल में, ठीक है, वहाँ पर जाके पढ़ सकते हैं। अब देखिए लूजोन Strait कहाँ, तो लूजोन दक्षिण चीन सागर एवं फिलीपींस सागर, ठीक है। तो लूजोन Strait, ये देखिए लूजोन Strait कहाँ पर, फिलीपींस सी है और साउथ चाइना सी। अब देखिए ये सब कैसे पूछता है, अभी यहाँ पर कोई वो हो जाए, दुर्घटना हो जाए, कोई घटना हो जाए या कोई वार हो जाए, तब ये Strait सुर्खियों में आ जाता है, फिर लूजोन Strait के बारे में पूछ लेता है, ठीक है। तो लूजोन Strait किसके किसके, तो चाइना और फिलीपींस के मध्य में लूजोन Strait है, ये याद रखेंगे। अब देखिए फ्लोरिडा Strait किसका है, Strait ऑफ फ्लोरिडा मैक्सिको की खाड़ी और अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। तो ये देखिए फ्लोरिडा Strait, ये यहाँ पर देखिए ये थोड़ा सा ऐसे जा रहा है, यहीं पर फ्लोरिडा Strait है जो मैक्सिको की खाड़ी जहाँ पर मिसिसिपी मिसौरी नदियाँ पंजे का निर्माण करती है, पंजेनुमा, ठीक है, और यहाँ अटलांटिक ओशियन है, ठीक है। तो ये इस दोनों को जोड़ रही है, कौन सा, फ्लोरिडा स्टेट, याद रखेंगे, ठीक है। ततार, ततार अभी हम क्या बताए थे, ततार जलसंधि, बेरिंग जलसंधि ये बताए थे, ठीक है। अब देखिए मलक्का बताए थे, मक्का सार स्टेट बताए थे, ठीक है, सी बीच, जावा सागर, ठीक है। अभी सुंडा बताए थे, पाक बताए हैं, अभी जो भी नहीं बताए हैं अभी सब आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए फोबेक्स स्टेट, अभी देखिए हमने फोबेक्स स्टेट बता रहा था, यही है फोबेक्स स्टेट। अब देखिए यहाँ पर तस्मान सागर और दक्षिण प्रशांत महासागर के मध्य क्या है, कुक, ठीक है। तस्मान सागर और दक्षिण प्रशांत, उत्तरी न्यूजीलैंड और दक्षिणी न्यूजीलैंड के मध्य। अभी कभी भी आपसे पूछे कि किसके, देखिए दो चीज़ें होती है, अगर पूछे किसको अलग कर रहा है तो ये उत्तरी और दक्षिणी न्यूजीलैंड को अलग करता है कुक स्टेट, जोड़ता किसको है तो जोड़ता तस्मान सागर को और प्रशांत महासागर को जोड़ता है कुक स्टेट, ठीक है। तो ये याद रखेंगे दोनों, ठीक है, दोनों याद रखेंगे, ठीक है। और देखिए हिंद महासागर में स्थित है देश मोजाम्बिक और मेडागास्कर, ठीक है। हिंद महासागर में कौन से, ये मोजाम्बिक जो चैनल है इसके इसी में हिंद महासागर में स्थित है। तो मोजाम्बिक चैनल कहाँ पर है, हिंद महासागर में। और देश कौन सा है, मोजाम्बिक है और मेडागास्कर है। तो देश कौन सा है, यहाँ पर देख रहे होंगे मोजाम्बिक है, और ये वाला जो देश दिख रहा है मेडागास्कर दिख रहा है, इसी के मध्य मोजाम्बिक चैनल है, पता होगा आपको, ठीक है। मोजाम्बिक चैनल सुर्खियों में बहुत रहता है। दस डिग्री चैनल अंडमान निकोबार को पृथक करता है, ये याद रखेंगे आप। चलते हैं यहाँ पर देखते हैं बासफोरस स्टेट। बासफोरस स्टेट कहाँ पर है, ये भी इम्पोर्टेंट है। सी ऑफ मरमरा, याद रखेंगे, सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी के मध्य क्या पड़ता है, बासफोरस स्टेट, ठीक है, याद रखिएगा बासफोरस। अभी हमने यहाँ पर कुछ पढ़ा था, ठीक है, ये वाला यहाँ पर देखते हैं, ये ही यहीं पर दिखाते हैं तब ज़्यादा समझ में आएगा, क्योंकि उसको मैं कई डिटेल में बता चुका ना। कहाँ गया ये, हाँ ये देखिए, हाँ अब देखिए अभी हम क्या बताए थे, ये वाला यही इम्पोर्टेंट है, यही दोनों देख लीजिए, ठीक है। वहाँ तब आपको वहाँ उतना नहीं समझ में आया जितना यहाँ। डार्डनल यहाँ है, सी ऑफ मरमरा यहाँ, बासफोरस कहाँ, तो ये जो स्टेट दिख रहा है और ये यही दोनों स्टेट याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है। तो ये क्या है, बासफोरस, बासफोरस स्टेट, ठीक है, पोरस, ठीक है। बासफोरस स्टेट क्या है, यही है सी ऑफ मरमरा के बीच में और ब्लैक सी में के बीच में ये है। अब पूछे डार्डनल कहाँ पर है, तो डार्डनल सी ऑफ मरमरा और एजियन के बीच में है, ठीक है। तो जब बासफोरस पूछे तो बासफोरस तो वो याद रखिएगा, इधर क्या लगेगा, ब्लैक सी लगाई लगाइएगा।
जब एजियन पूछे, एजियन, तो ये तो इसमें इधर भी मरमरा रहेगा उधर भी, जैसे सी बास्फोरस पूछेगा तो मरमरा इधर रहेगा और इधर अगर आप डार्डेनल पूछ रहे हैं तो यहाँ भी सी ऑफ मरमरा रहेगा। लेकिन सिर्फ एक ही चीज़ याद रखिएगा, जब बास्फोरस पूछे तो ब्लैक बी भी लगा दीजिएगा और जब यहाँ पर डार्डेनल पूछे तो एडी लगा दीजिएगा, ठीक, मतलब डार्डेनल में एजियन सी और मरमरा सी, ठीक है, मरमरा सागर, ठीक है, सी ऑफ मरमरा। तो सी ऑफ मरमरा दोनों में कॉमन रहेगा। जब यहाँ ब्लैक पूछे तो बास्फोरस लगाइए और जब एजियन पूछे तो यहाँ पर डार्डेनल लगाइए, ठीक है। तो आपको याद हो गया होगा शायद, ऐसे ही ट्रिक से याद कर लीजिए, नहीं भूलेगा, ठीक है। देखिए बास्फोरस Strait कहाँ पर, काला सागर और मरमरा सागर, काला सागर और मरमरा सागर के बीच में स्थित है। डार्डनल कहाँ कहा था, मरमरा और एजियन लिख दीजिए, ठीक है, डार्डनल एजियन मरमरा। ये देखिए यहाँ भी देख लीजिए, जो डार्डनल है ये एजियन है और सी ऑफ मरमरा, ये देखिए डार्डनल है और ये बास्फोरस है, ठीक है, मरमरा और ब्लैक सी के बीच में, ठीक है, ये दोनों याद रखिए। मैगलन जल संधि कहाँ है, ये हमेशा विवादों में रहता है ये, ठीक है, नहीं ये विवादों में रहता है, इसके बगल में जो एक आइलैंड है वो विवाद, विवादों में रहता है, ठीक है, यहीं पर यूके और इसके बीच में। अब यहाँ पर देखिए ये वाला, ये मैगलन जल संधि कौन है, तो ये वाला दिख रहा है छोटा सा, ये होते हुए ऐसे चला जाता है कहाँ पर, पैसिफिक ओशियन में, ठीक है। तो मतलब जहाज अगर जाना चाहे तो ऐसे जाए, ठीक है, जाल चला जाएगा। तो प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर के मध्य स्थित है। तो मैगलन जल संधि कहाँ है, ये देखिए अटलांटिक महासागर है और इधर देखिए प्रशांत महासागर। तो ये देखिए इसी में Strait ऑफ मैगलन है, इसी अर्जेंटीना के नीचे और चिली के, ठीक है। तो याद रखेंगे यहीं पर है Strait ऑफ मैगलन, ठीक है, अटलांटिक ओशियन को पैसिफिक ओशियन से जोड़ता है। अब देखिए यहाँ पर बोथनिया की खाड़ी स्वीडन और फिनलैंड के मध्य स्थित है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है, बहुत बार नहीं, अभी 2003 में ही पूछा गया था कि बोथनिया की खाड़ी कहाँ पर है, तो बोथनिया खाड़ी स्वीडन और फिनलैंड में स्थित है, स्वीडन और फिनलैंड के मध्य। चलिए मैं मैं दिखा देते हैं, हो सकता है आपको पता चल जाए। ये देखिए स्वीडन और फिनलैंड, ये फिनलैंड है, ये स्वीडन है, तो यहीं पे क्या है, बोथनिया की गल्फ ऑफ बोथनिया। तो गल्फ ऑफ बोथनिया कहाँ है, यहीं पर। यहाँ पर जानते हैं क्या क्वेश्चन पूछा गया था, कौन सा ऐसा सी है जैसा सागर है जहाँ पर ज्वालामुखी नहीं है, ठीक है, तो यही पे है सी ऑफ बाल्टिक। बाल्टिक सी में कोई भी ज्वालामुखी नहीं है, इसी साइड में कोई भी ज्वालामुखी, ठीक है। एक बार क्वेश्चन पूछ लिया गया था इसे, ठीक है। थोड़ा सॉरी, थोड़ा सा जुकाम है, आप सबको प्रॉब्लम हो रही होगी। अब देखिए डेविस जलसंधि, डेविस जलसंधि कहाँ पे है, डेविस जलसंधि ये आपको क्या दिख रहा है, ये आपको ग्रीनलैंड दिख रहा है, ये ये कनाडा दिख रहा है, कनाडा का एरिया। तो इस दोनों को अलग कर रही है। जोड़ती किसको है, बेफिन की खाड़ी। तो बेफिन बे ये है आपका जो ये दिख रहा है, बेफिन बे है ये, ठीक है। बेफिन बे को किसको? अटलांटिक ओशियन से जोड़ती है डेविस Strait, ठीक है। तो डेविस Strait किसको जोड़ती है? बेफिन बे को अटलांटिक ओशियन से जोड़ती है, ये याद रखिएगा। अब देखिए अटलांटिक ओशियन को, ये बेफिन बे को अटलांटिक ओशियन या लेब्राडोर अगर कहे, मतलब छोटा सा अगर पूछे तो वो भी बता दीजिएगा, ठीक है। जैसे अब देखिए यहाँ पर ये मतलब इसका कहने का मतलब क्या है, लेब्राडोर क्यों लिख दिया गया है, क्योंकि जैसे आपसे आप बाहर हैं कहीं किसी दूसरे कंट्री, आप पूछे कहाँ से, तो आप बताएंगे इंडिया से हैं। और इंडिया के अंदर भी बता दीजिए कि उत्तर प्रदेश से है, तो वही बताया गया है कि ये बता दीजिए, इसके बाद छोटा बता दीजिए, ठीक है। जो भी ऑप्शन में रहे वैसे ही बताइए। डेविस जल संधि, देश कनाडा और ग्रीनलैंड है, ठीक है। तो कनाडा ये ग्रीनलैंड है जिसकी नूक राजधानी है, और ये कनाडा, इसी दोनों देश के बीच है, ठीक है, अलग करती है, ठीक है। अब देखिए टोरेस Strait कहाँ पर था, तो टोरेस Strait याद रखेंगे। अब देखिए टोरेस Strait कहाँ है, तो ये पपुआ न्यू गिनी है और ये गल्फ ऑफ कारपेंट्रिया, तो मतलब किसको किसको जोड़ रही है, तो आरा फरासु, आरा फुरासु, ठीक, आराफुरा सागर, ठीक है, और पपुआ की खाड़ी, ठीक है। तो पपुआ की खाड़ी ये है आपका पपुआ की खाड़ी, ठीक है, ये देख, ये देखिएगा पपुआ की खाड़ी, आराफुरा सी, तो इसी को जोड़ रही है। अलग किसको कर रही है, ऑस्ट्रेलिया को और केप यॉर्क पेनिनसुला है, ठीक है। तो याद रखिएगा केप यॉर्क और पपुआ न्यू गिनी को क्या है, अलग कर रही है, ठीक है। न्यू गिनी को अलग कर रही है पपुआ न्यू गिनी को, और जोड़ किसको रही है, आराफुरा सी, और इसमें पोर्ट ये सॉरी पपुआ की खाड़ी को, ठीक है, याद रखिएगा पपुआ की खाड़ी को अलग जोड़ती है, ठीक है। देश ऑस्ट्रेलिया तथा न्यू गिनी, तो ऑस्ट्रेलिया ये ऑस्ट्रेलिया और न्यू गिनी के मध्य स्थित है, ठीक है। अब एक बार हम क्या करते हैं, रिवीजन कर लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, ताकि आपको पता रहे, ठीक है। हो सकता है आपको, लेकिन मैं इसी मैप में जो नया मैप है ये इसी में हम रिवीजन करेंगे, ठीक है। तो पहले हम क्या देखेंगे, कौन सा, हाँ एक नहीं बताए थे, ये भी याद रख लीजिए। पूछा गया था युकाटन कहाँ पर है, तो याद रखिएगा युकाटन अगर पूछे तो गल्फ ऑफ मैक्सिको यहाँ पर देगा, गल्फ ऑफ मैक्सिको और कैरिबियन के बीच में स्थित है। युकाटन कहाँ पर है, ये भी कई बार पूछा था युकाटन, तो ये युकाटन कहाँ है, गल्फ ऑफ मैक्सिको और कैरिबियन सी के बीच में है, ठीक है। मलक्का कहाँ है, अंडमान निकोबार, ये देखिए यहाँ पर मैप में पूरा दिखाएंगे, ठीक है, ताकि आपको याद हो जाए। हाँ मलक्का कहाँ पर है, तो ये देखिए यहीं पर मलक्का है, तो अंडमान सी है ये, और साउथ चाइना सी है, ये वाला साउथ चाइना सी है। तो मलक्का अंडमान और साउथ चाइना सी के बीच में स्थित है मलक्का। युक, युकाटन बता दिए, मैक्सिको और कैरेबियन सी के बीच। सुंडा कहाँ है, जावा सागर और हिंद महासागर, ठीक है।
तो ये देखिए सुंडा दिख रहा होगा, जावा सागर और हिंद महासागर के बीच सुंडा है, ठीक है, जावा सागर वो। अब एक थी, एक और याद करिए, पूछा नहीं जाता, हो सकता कभी पूछ ले, ओट्रांटो कहाँ है? ओट्रांटो, तो ओट्रांटो जलसंधि कहाँ है? तो ओट्रांटो जलसंधि एड्रियाटिक सागर और आयोनियन सागर, ठीक है, कहाँ पर है? ये देखिए ये आपका एड्रियाटिक सागर है, ठीक है, याद रखिएगा ये एड्रियाटिक सागर है और ये आयोनियन सागर, इसी के मध्य क्या है, याद रखेंगे, इसी के मध्य क्या है, ओट्रांटो, ओट्रांटो Strait है, ठीक है। तो याद रखिएगा ओट्रांटो Strait किसके किसके मध्य है, ये एड्रियाटिक और ओनियन सागर के मध्य है, ठीक है। बाबल मंदेब, ठीक है, बाला बाबल मंदेब, तो ये याद रखेंगे बाबल मंदेब यहीं पे है, ठीक है, अदन की खाड़ी और रेड सी के बीच में है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे, ठीक है। मोजाम्बिक चैनल, तो मोजाम्बिक चैनल यहाँ बताए थे, मोजाम्बिक चैनल, ठीक है, ये देखिए मोजाम्बिक चैनल यहाँ बताए थे, तो मोजाम्बिक चैनल मोजाम्बिक और मेडागास्कर इसको है, इसी हिंद महासागर में है, ठीक है। बासफोरस कहाँ बताए थे? काला सागर और मरमरा सागर, तो ये देखिए ये काला सागर है और यहाँ छोटा सा दिख रहा होगा मरमरा सागर, वहीं पे बताए थे, ठीक है। डेविस बेफिन की खाड़ी अटलांटिक महासागर, तो यहाँ देखिए बेफिन बे और लेब्राडोर सी, चाहे अटलांटिक ओशियन कहिए चाहे लेब्रा, ये डेविस Strait, यह देखिए लिखा गया अभी डेविस Strait, इससे ज़्यादा जूम नहीं हो रहा है, नहीं तो मैं जूम कर देता। डेविस Strait ग्रीनलैंड और कनाडा के मध्य, ठीक है, तो ये याद रखिएगा बेफिन बे लेब्राडोर के डे ये बेफिन डे डेविस Strait याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए और कौन सा, मैगलन, मैगलन क्या बताया था? प्रशांत और, और आपको बताया था प्रशांत महासागर और अटलांट ये अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो यहाँ पर ये देखिए मैगलन यह है आपका, ठीक है, मैगलन है, ये अटलांटिक ओशियन है और पैसिफिक ओशियन के मध्य ये मैगलन थोड़ा सा नीचे जाता है, ठीक है। मैं फ्लोरिडा किसका, मैक्सिको की खाड़ी, अटलांटिक ओशियन, ठीक है। तो ये देखिए ये वाला है एरिया फ्लोरिडा, ठीक है, ये वाला इधर वाला नहीं, इधर वाला नहीं, ये वाला एरिया फ्लोरिडा। तो फ्लोरिडा किसके किसके मध्य है? मैक्सिको और अटलांटिक ओशियन के मध्य है, ठीक है। तो याद रखें मैक्सिको और अटलांटिक ओशियन, ठीक है। लूजोन कहाँ पर आए थे? तो दक्षिण चीन सागर और फिलीपीन सागर, ठीक है। तो लूजोन देखते हैं, ये तो लूजोन यहाँ पर है, दक्षिण चीन सागर, साउथ चाइना सी और फिलीपींस सी, ठीक है। इसी में क्या है लूजोन, ठीक है, लूजोन याद रखिएगा, ठीक है। अब देखिए डोवर कहाँ है? तो उत्तरी अमेरिका और इंग्लिश चैनल के बीच है, ठीक है। तो ये यहाँ पर डोवर देखिए इस कहाँ पर है, ये यहाँ पर कहाँ ये, ठीक है, ये नॉर्थ सी, ठीक है। तो ये ये जो अगर डोवर पूछे तो उत्तरी अमेरिका और यहाँ जो कि इंग्लिश चैनल पड़ता है, तो इसी के मध्य डोवर जल संधि पड़ता है, ठीक है। और कौन सा बताए थे?
पाक Strait, तो पाक Strait बंगाल की खाड़ी में, पाक की खाड़ी मंगाल मन्नार की खाड़ी को जोड़ता है, तो याद रखिएगा ये पाक की खाड़ी है, ठीक है। फोबेक्स कहाँ बताए थे? फोबेक्स प्रशांत महासागर और तस्मान, तस्मान से, ठीक है। अब देखिए प्रशांत महा-, तस्मान सागर और प्रशांत महासागर के मध्य क्या है? फोबेक्स है, ठीक है। और हारमोज कहाँ बताए थे? ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी, वो भी देख लीजिए। हारमोज कहाँ बताए थे? ये देखिए हारमोज ओमान की खाड़ी, ये ओमान की खाड़ी और फारस की खाड़ी में हारमोज बताए थे, ठीक है। तो इतना याद रखिएगा। लोम्बेक याद रखिएगा, जावा सागर और हिंद महासागर में, ठीक है। यहाँ पर है लोम्बेक, जावा सागर और हिंद महासागर में लोम्बेक है, ठीक है। तो इतना याद रख लीजिएगा। थोड़ा सा तबीयत आज डाउन था, ठीक है, तब भी मैं आपके लिए वीडियो लाया, सोचा मैं आपका गैप ना हो। आपका संडे है, कल संडे का थोड़ा सा गैप होगा, मंडे को हम पूरा कवर करेंगे, बड़ा वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। हाँ, आपका हो सकता है एक ही दो दिन में सी सैट का एक लेक्चर आएगा, ठीक है। 2023 का रीजनिंग और मैथ का सॉल्यूशन पूरा करवाऊंगा, ठीक है, मैं और डिटेल में सॉल्यूशन करवाऊंगा, ठीक है। तो वो सब देखिएगा ज़रूर, रीजनिंग मैथ उसको देख लीजिएगा। कुछ क्वेश्चन आपको इतना ट्रिक बता दूंगा कि आप वहाँ पर कर ही देंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, अब ज़्यादा नहीं बोल पाऊँगा क्योंकि थोड़ी सी तबीयत डाउन ही है, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।